नमस्कार, आप सभी दर्शकों का Reporter Post में स्वागत है। और अगर हम लोग बात करेंगे सरकार के तीन साल की, तो कई सारे लोगों ने कई सारी बातें कही, सरकार के तीन साल में कई सारी उपलब्धियां गिनाई, मगर शिल्पी नेहा तिर्की जो कि अभी मांडर के जिस तरीके से जब सदन चल रहा था उस वक्त नियोजन नीति को लेकर के लगातार सवाल खड़े हो रहे थे, लेकिन अभी हाल के दिनों में मुख्य सचिव ने बैठक रखी और कई मुद्दों पर उसमें चर्चाएं हुई और नई नियोजन नीति की तैयारी हो रही है।
vidhayak हैं।
नियोजन नीति को लेकर के आप क्या कुछ कहिएगा, क्योंकि अभ्यर्थी जो है वो काफ़ी परेशान है और इसको लेकर के लगातार अपनी आवाज़ जो है वो उठा रहे हैं।
मुझे लगता है रोजगार के मामले में हमारा राज्य इतना श्रापित रहा है, जब भी कोई नई योजनाएँ या नया एग्ज़ाम का डेट फिक्स किया जाता है तो पेपर लीक हो जाता है। अगर यो जैसे नियोजन नीति लाया गया तो वो हाई कोर्ट में चैलेंज हो गया। ऐसी बहुत सारी समस्याएँ हैं राज्य के पास। मुझे लगता है जहाँ तक हमारी महागठबंधन सरकार की जो प्रयास थी वहाँ वो यही था कि यहाँ के जो स्थानीय लोग हैं उनको कैसे लाभ दिलाया जा सके और ख़ास करके थर्ड और फोर्थ ग्रेड में कैसे उनको हम लोग एक एंट्रेंस दे सकते हैं, मगर वो चीज़ भी चैलेंज हो गया। अब फिर से इस नीति को रिवाइज़ किया जा रहा है। मुझे यही मांग है सरकार से भी, हमारी यही दुआ रहती है कि जल्द से जल्द इसमें नियोजन नीति को तरीके से बना के लाया जाए ताकि ये कम से कम एटलीस्ट कोर्ट में चैलेंज ना हो सके। और साथ ही साथ यहाँ पे जो आदिवासी मूलवासी है जिनका हक इन इन सर्विसेज में सबसे ज़्यादा बनता है, उन्हें एक तरीके से प्रायोरिटी मिल सके।
अगर हम बात करें मैम, इसमें जे जेएसएससी जेई के जो एग्जामिनेशन है उसको लेकर के भी लगातार सवाल उठ रहे हैं कि इसको लेकर के क्या कर रही है सरकार, उसका रिजल्ट अभी तक पेंडिंग है। कई सारे अभ्यर्थी बोल रहे हैं रिजल्ट आउट किया जाए और कई सारे लोगों का कहना है कि इसको रद्द करके पुनः एक बार फिर से एग्जाम लिया जाना चाहिए।
देखिए, ये तो एडमिनिस्ट्रेटिव सवाल है और अधिकारी इसमें क्या कर रहे हैं वही आपको ठीक से बता पाएंगे। मगर मुझे लगता है कहीं ना कहीं ना केवल परीक्षा के मामले में मगर अन्य जगहों पे भी मैं कहीं ना कहीं एडमिनिस्ट्रेटिव लैकिंग में तो हाल ही फिलहाल मैं राजनीति में आई हूँ और पहले मैं भी एडमिनिस्ट्रेशन कॉर्पोरेट सेक्टर में थी। मुझे लगता है कि एक बहुत सारा लैगिंग है और अधिकारियों को थोड़ा सा स्थानीय लोगों के बारे में सोचने की भी ज़रूरत है। यहाँ का जो नियम है, कैसे राज्य की क्या ज़रूरत है, उनको भी समझने की ज़रूरत है, तभी वो थोड़ा सा अपने जो आ, जो अपना काम का तरीका है उसको और लोकल बना पाएंगे और लोकल होते होते यहाँ के जो लोग हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा मिल पाएगा।
नियोजन नीति रद्द होने में सबसे बड़ा हाथ क्या लगता है ब्यूरोक्रेसी का रहा है, जो त्रुटियां उन्होंने वहां पर छोड़ी थी, क्या उनका सबसे बड़ा हाथ है आज के समय में नियोजन नीति रद्द होने के पीछे?
देखिए, नियोजन नीति को अगर आप डिटेल तरीके से देखिएगा तो जिस तरह से उसको फ्रेम किया गया था, हमने कहा कि प्रायोरिटी ही था कि स्थानीय लोगों को थर्ड और फोर्थ ग्रेड में ये देना। आज आपके कई सारे राज्य हैं जहाँ पे ये इस तरह का नियोजन नीति है। आपका केरला हो गया, छत्तीसगढ़ हो गया, बंगाल हो गया। तो फिर क्या कारण था कि यहाँ से jharkhand में ये नीति, इस तरह का नीति नहीं चल पाया? मुझे लगता है इंटेंशन तो सही था। हमने तो राज्य सरकार से ये भी मांग किया था कि हर एक विधायक को हाई कोर्ट का प्रोसीडिंग्स का एक कॉपी दिया जाए, जिसको हम भी स्टडी कर पाए। केवल ये अधिकारियों का ब्रेन आइडिया नहीं होना चाहिए कि नियोजन नीति कैसा होना चाहिए। हमारे जो, हमारे जितने भी विधायक हैं, जो बुद्धिजीवी विधायक हैं, वो भी अपना योगदान उनको भी इसमें देना चाहिए। तो वो तभी दे पाएंगे जब हमारे पास एक प्रोसीडिंग का कॉपी आए। अभी, अभी तक, अभी तक भी हमारा यही मांग है, और ताकि अगर हमारे तरफ से भी कुछ अच्छे सजेशंस दे सकते हैं जिससे नियोजन नीति मजबूत बने, तो शायद पूरे राज्य के लिए भला होगा इससे।
नियोजन नीति की तो इनका स्पष्ट कहना है कि जो भी नियोजन नीति बने वो jharkhand के आदिवासी मूलवासियों के लिए बने, jharkhand के हित में बने, ताकि जो बेरोजगार युवक आज सड़क पर है उन्हें रोजगार मिल सके। तब तक के लिए बने रहिए Reporter Post के साथ। मैं पूजा, नमस्कार।